हेलो, जय हिंद, वंदे मातरम। तार्किक ज्ञान यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बताने वाले हैं आपको अच्छे शिक्षक के लिए श्यामपट्ट लेखन कौशल कितना ज़रूरी है। देखिए, नई शिक्षा नीति तो लागू हो ही मतलब होनी ही, आपको ये पहले से पता है। तो आने वाले समय में जो शिक्षक हैं उनकी भर्ती जो होगी किस बेस पे होगी, है ना, कैसे उनकी स्किल होनी चाहिए, ये सब हम जानेंगे इस वीडियो में। ख़ासतौर से ये वीडियो हमने किसके बनाया है, अच्छे शिक्षक के लिए श्यामपट्ट लेखन कौशल जो ज़रूरी होता है। भाई अच्छे शिक्षक में जो क्वालिटी होनी चाहिए, नई शिक्षा नीति में मैक्सिमम मैक्सिमम जो है यही चीज़ देखी जाएगी शिक्षक भर्ती में, जहाँ तक मेरा मानना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है, देखिए सबसे पहली बात, श्यामपट्ट पर जो लेखन कौशल होते हैं ना, उनके बारे में हम यहाँ चर्चा तो करने वाले हैं ही हैं। और एक शिक्षक जो ऑलरेडी है या जो बनने वाला है, है ना, या जो इंटरेस्ट रखता है कि मैं शिक्षक बनूंगा, तो ये उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। चलिए इसको देखते हैं। कक्षा में समझाने के लिए किया गया रफ कार्य तथा श्यामपट्ट के कार्य को मिलाया न जाए। पहली बात, अगर कोई मान लीजिए शिक्षक है, कक्षा में कार्य कोई भी करवा रहा है, मान लीजिए ये श्यामपट्ट है, अगर उसको रफ कार्य करवाना है तो उसको ना एक अलग जगह देनी चाहिए। मान लीजिए लाइन है, हमने बोर्ड पे ड्रॉ कर दी, इधर आप रफ वर्क कर लीजिए और इधर बच्चों को समझाइए। तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि श्यामपट्ट के कार्य को और जो रफ कार्य है वो एक ही में मिक्स ना किया जाए। तो ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहाँ पर रफ कार्य समाप्त होते ही मिटा देना चाहिए। एक दूसरी क्वालिटी ये होनी चाहिए कि मान लीजिए बोर्ड पर आप वर्क करवा रहे हैं और कुछ समझाते जा रहे हैं और कहीं रफ वर्क करना है, तो जल्दी से जल्दी जितना हो सके उसको समझाने के बाद उसको क्या कर देना चाहिए, मिटा देना चाहिए। तो क्लियर हो गया ये पॉइंट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, यदि कक्षा के समक्ष श्यामपट्ट पर कुछ चित्र प्रस्तुत करने हैं। भाई अगर बच्चों को समझा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कुछ चित्र बना के समझाना पड़ेगा। तो अगर आप वो प्रस्तुत कर रहे हैं तो प्राध्यापक को क्या करना चाहिए, पहले ही निर्धारित कर लेना चाहिए कि श्यामपट्ट के लिए किस व कितने भाग में उसे चित्र बनाना है। मान लीजिए कोई थ्योरी आपको समझाना है, कि कोई क्वेश्चन समझाना है, मैथ का है और उस पर डायग्राम बनाना है, तो जाहिर सी बात है आपको बनाना पड़ेगा बोर्ड पे। तो उसका एक एरिया डिसाइड कर लीजिए। मान लिया हमने इधर डिसाइड कर लिया, इधर उसका सॉल्यूशन बता दिया और इधर पहले ही डायग्राम ड्रॉ करके समझा दिया। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, जब छात्र श्यामपट्ट पर जब छात्र श्यामपट्ट सामग्री को लिखने में व्यस्त हो तो अध्यापक को अध्यापन प्रारंभ नहीं करना चाहिए। मान लीजिए आप वर्क करवा रहे हैं तो जाहिर सी बात है छात्र भी क्या करेंगे, वो आपका नोट वर्क नोट करेंगे ना। तो उस समय जब छात्र श्यामपट्ट की सामग्री को लिखने में व्यस्त हों तो अध्यापक को उस वक्त अध्यापन शुरू नहीं करना चाहिए। मतलब कि ये है कि जब छात्र उस सामग्री को नोट कर लें, उसके बाद हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। सबसे सही तरीका ये होता है शिक्षक के लिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट बढ़ते हैं। यदि कोई चित्र, मान लीजिए को भाई आप एक गवर्नमेंट टीचर बनेंगे या हैं अभी इस वक्त, तो इसमें क्या है, यदि कोई चित्र अधिक जटिल हो, मान लीजिए कोई टफ पिक्चर है, ठीक है, उसको आपको बनाने में टाइम लगेगा, जाहिर सी बात है, है ना, बोर्ड पे बनाने में टाइम लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा। तो इससे क्या है, एक शिक्षक की जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, पहले से ही एक उसके पास रोलर बोर्ड है, होना ही चाहिए, भाई शिक्षक है, काम कर रहा है तो होना ही चाहिए। तो रोलर बोर्ड पे उस जटिल चित्र की तस्वीर बनाकर, मतलब मोटा-मोटा हिसाब करें, मतलब उसका जो है आउटलाइन वगैरह हर चीज़ क्लियर कर लें, पहले ही ले जाके वहाँ टांग दें हम या लगा दें क्लास में। उसके बाद जो उसकी कुछ कमियां हैं या फिर कुछ और चीज़ें जो हम ऐड करना चाहें वहाँ क्लास में ऐड कर सकते हैं। तो इस पॉइंट में यहाँ ये बताया गया है कि शिक्षक को क्या करना चाहिए, भाई चित्र अगर जटिल है तो रोलर बोर्ड की सहायता ले लेनी चाहिए, वो भी पहले से ही। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। श्यामपट्ट पर लिखते समय कभी गलत अक्षर, भाई श्यामपट्ट पर लिखना है अगर, तो जाहिर सी बात गलतियां होती हैं, ऐसा नहीं किसी से नहीं होंगी, वो तो भाई होना ही स्वाभाविक है। लेकिन भाई एक शिक्षक है तो उसकी जिम्मेदारी है गलतियां कम से कम या ना करे। तो श्यामपट्ट पर लिखते समय कभी गलत अक्षर या वाक्य सूचना नहीं लिखनी चाहिए। मतलब कि अगर आप किसी सूचना के बारे में डाउटफुल हैं, अगर आपको उसके बारे में क्लियरिटी नहीं है उस इंफॉर्मेशन के बारे में, तो उस चीज़ को हमें लिखने से क्या होना चाहिए, बचना चाहिए। तो क्लियर हो गया ये पॉइंट, आगे बढ़ें, चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, श्यामपट्ट पर सामग्री योजना पहले से ही तैयार कर लेनी चाहिए। भाई आप क्लास में जा रहे हैं, अगर उस वक्त आपके माइंड में आया कि मैं चलो अब ये अपनी सामग्री तैयार करके बच्चों को कैसे पढ़ाऊंगा, ये सब डिस्कस कर रहे हैं, तो इसमें बच्चों का टाइम वेस्ट होगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है टाइम बच्चों का, मतलब हर किसी व्यक्ति का टाइम बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो उनकी टाइम को, इंपॉर्टेंस को समझते हुए हमें क्या करना चाहिए, श्यामपट्ट सामग्री योजना जो है पहले से, इसीलिए बीएड में सिखाया जाता है ना कि भाई पाठ्य योजना तैयार कर लो, कैसे बच्चों को पढ़ाना है, तो उसी हिसाब से हमें क्या करना चाहिए, सामग्री को पहले से तैयार कर लेनी चाहिए, किस बेस पे हम पढ़ाएंगे क्लास में। चलिए पॉइंट क्लियर हो गया होगा ना, नेक्स्ट पढ़ते हैं। देखिए श्यामपट्ट की ओर मुंह करके नहीं बोलना चाहिए। हाँ ये तो भाई पॉइंट है ही। अगर श्याम आप पढ़ा रहे हैं अगर, ठीक है, तो ये नहीं कि आप बोर्ड पे मान लीजिए सामग्री लिख दिए, सारांश लिख चुके हैं, अब उसको समझा रहे हैं, तो ये नहीं कि आप क्या करें बोर्ड की तरफ मुंह करके उसको समझाएं। तो श्यामपट्ट की ओर मुंह करके क्या नहीं बोलना चाहिए, ये एकदम रॉन्ग है। मतलब कि मुंह करके उधर नहीं, बल्कि बच्चों के सामने जहाँ बच्चे बैठे हैं, चिल्ड्रंस जो स्टूडेंट्स बैठे हैं, वहाँ पर हमें उस तरफ मुंह करके समझाना चाहिए। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, श्याम पट पर अक्षर लगभग दो, देखिए एक शिक्षक की जो राइटिंग होती है, जो लेखन कौशल होता है, वो ही बहुत ही प्रभावशाली होना चाहिए, तभी बच्चे उसकी तरफ अट्रैक्ट हो पाएंगे। वरना अगर किसी भी किसी भी शिक्षक की राइटिंग नहीं सही है या टेढ़ा मेढ़ा लिखता है, कुछ भी नहीं समझ में आता, तो बच्चे उस बच्चे जो है उससे प्रभावित जरा सा भी नहीं होंगे, ठीक है। तो पहली बात यहाँ पर टीचर की राइटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंस होती है उसके स्किल्स में, ठीक है। तो श्यामपट्ट पर अक्षर लगभग कितना होना चाहिए, दो से तीन इंच के आकार में लिखे जाने चाहिए, ताकि क्या हो भाई पिछली बेंच पर जो बच्चा बैठा है उसको आसानी से दिख सके और राइटिंग भी आपकी क्लियर होनी चाहिए, ताकि बच्चों को क्या हो समझ में ईजिली आ सके। क्लियर हो गया पॉइंट, चलिए बढ़ें आगे। नेक्स्ट है डायग्राम, मतलब कोई भी डायग्राम बनाते समय भाई अगर डायग्राम बना रहे हैं, अगर वो कलरफुल है मान लीजिए, भाई जनरली बात है कोई भी स्टूडेंट हो चाहे कोई भी सिंपल पर्सन हो, अगर कोई कलरफुल दिखेगी चीज़ तो जाहिर सी बात है उसके प्रति अट्रैक्टिव होगा, अट्रैक्ट होगा कि नहीं होगा। यहाँ पर डायग्राम आदि बनाते समय रंगीन चौक का प्रयोग करना चाहिए। मतलब अगर कोई भी आपको मान लीजिए प्लांट का डायग्राम बनाना है तो क्या होगा भाई, उसकी लीफ क्या ग्रीन से बनाइए, है ना, फ्लावर जिस कलर से उससे बनाइए। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए एक शिक्षक को, ठीक है। अगर आप शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं, बनने जा रहे हैं, तो इन चीज़ों को, ये एक स्किल है, अपने अंदर डेवलप करनी पड़ेगी, क्योंकि आने वाले समय में जो शिक्षक भर्तियां होंगी या नई शिक्षा नीति के हिसाब से कब लागू हो उसके हिसाब से जो शिक्षक भर्तियां होंगी उसमें स्किल होनी ज़रूरी है, ना कि रटंत पद्धति। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे श्यामपट्ट पर लिखते समय शिक्षक को अपनी नज़र छात्रों के क्रियाकलापों पर भी रखनी चाहिए। मतलब अगर एक शिक्षक क्लास में पढ़ा रहा है या कुछ बोर्ड पर लिख रहा है, श्यामपट्ट पर लिख रहा है, तो उसको भाई लिखते समय बीच-बीच में अपनी नज़र छात्रों के प्रति दौड़ानी चाहिए एक बार, वरना क्या होगा पीछे भाई बच्चे बातें करेंगे कुछ करेंगे, तो थोड़ा अनुशासन भी ज़रूरी है। तो ये क्लियर पॉइंट हुआ। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं बारह नंबर की तरफ। ट्वेल्व नंबर है हमारा, लिखते समय, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। लिखते समय क्या करना चाहिए, देखिए यहाँ पर डायग्राम बना हुआ है, सॉरी पिक्चर है यहाँ पे। लिखते समय शिक्षक को लगभग 45 अंश के कोण पर, मतलब लिखते समय शिक्षक के लगभग 45 अंश के ऊपर खड़ा होना चाहिए। मतलब 45, मान लीजिए भाई एंगल आप जानते हो, कोण जानते होंगे ना, मान लीजिए ये बेस है, आप टीचर ऐसे खड़ा है, यहाँ पर है बोर्ड, तो उसका जो हैंड होना चाहिए भाई ऊपर 90 डिग्री होता है, ये 0 डिग्री है, तो उसका हैंड इस डायरेक्शन में होना चाहिए कि उसका एंगल कितना होना चाहिए, 45 डिग्री, मतलब 45 अंश का कोण उसके हैंड का होना चाहिए। क्यों? इससे क्लियर होता है जो बच्चे पीछे बैठे होते हैं उनको ये क्लियर एकदम समझ में आता रहता है, मतलब जो आप बोर्ड पर लिख रहे हैं वो उनको क्लियर एकदम दिखता रहता है, ठीक है। तो लिखते समय शिक्षक को क्या करना चाहिए, लगभग 45 डिग्री के एंगल पर। अब भाई एंगल है, अब ये तो है नहीं कि आप उसको पहले मापेंगे कि कितने डिग्री एंगल पर हमारा ये हैंड है, तो ऐसा नहीं, लगभग बताया जा रहा है, ठीक है। वो आपका हैंड इतने पर होना चाहिए ताकि क्या हो, जो छात्र पीछे बैठे हैं क्या लिखा जा रहा है उसको पढ़ सकें। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए ये देखिए नेक्स्ट बढ़ रहे हैं। शिक्षक श्याम पट पर जो कुछ लिखे कक्षा की ओर मुख करके वह बोला, बोलता भी जाए। मतलब अगर आप बोर्ड पर लिखने में बिजी हैं तो ये नहीं कि आप ऐसे ऐसे लिखते चले जा रहे हैं और पीछे क्लास पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो आप लिखते भी रहिए और उसको साथ साथ में अपने मुख से बोलते भी रहिए, मतलब क्लास की तरफ देख देख कर उसको रिपीट करते रहिए, अपने बोलते भी रहिए। तो क्लियर हो गया ये पॉइंट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। देखिए श्याम पट पर रेखा चित्र पर, अगर श्याम पट पर भाई रेखा चित्र मतलब कोई भी डायग्राम या कुछ भी बनाना है, क्वेश्चन समझा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है बहुत सारे मैथ्स में, फिर मतलब साइंस में, मतलब हर चीज़ में, इवन कोई भी सब्जेक्ट हो, लगभग कहीं ना कहीं डायग्राम की जरूरत पड़ती है, कुछ में ज़्यादा हो तो कुछ में कम। तो श्याम पट पर रेखा चित्र जो होता है, छात्रों को ध्यान केंद्रित करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, पॉइंटर का प्रयोग किया जाना चाहिए। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है एक शिक्षक जो उसकी टीचिंग लर्निंग मटेरियल होता है ना, उसमें ये बहुत ज़रूरी होता है पॉइंटर, तो इसका उपयोग हमें करना चाहिए ताकि क्या हो, बच्चों का ध्यान उस तरफ आ सके। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। श्यामपट्ट पर डस्टर को, डस्टर से अक्षर आदि मिटाने की आदत डालें। श्यामपट्ट पर डस्टर से अक्षर आदि मिटाने की आदत डालें। भाई क्या होता है, कभी-कभी आ, देखते होंगे भाई बच्चों का जो टीचर होता है वो बोर्ड पर लिखते समय क्या करता है, मान लीजिए वो ऐसे ऐसे लिख रहा है, कुछ मिस्टेक हो गई तो तुरंत क्या किया, मान लीजिए मिस्टेक हो गई तुरंत हाथ से उसको रफ कर देता है। तो हाथ से ना मिटा के हमें क्या करना चाहिए, हमें आदत डालनी चाहिए डस्टर का प्रयोग करने की, ठीक है। तो एक टीचर को या जो टीचर बनने जा रहा है उसकी हैबिट होनी चाहिए, ये भी ज़रूरी है, ठीक है, ना कि हाथ और उंगली या किसी कागज़ से नहीं मिटाकर हमें यूज़ करना चाहिए डस्टर का। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। यहाँ पर है श्यामपट्ट पर जो लिखें, मैं श्यामपट्ट पर जो लिख रहे हैं महत्वपूर्ण बातें वो क्या होनी चाहिए, संक्षिप्त में, शॉर्ट में ही लिखें, क्योंकि विस्तार पूर्वक लिखना नहीं चाहिए, उससे क्या होगा, बच्चों का माइंड क्या होगा, डिस्टर्ब होगा। तो जो आवश्यक बातें हैं श्यामपट्ट पर वही हमें बातें लिखनी चाहिए, अनावश्यक बातों को क्या इग्नोर करना चाहिए, इससे बच्चों का ध्यान उधर खींचा हुआ रहेगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर ऐसे ही किसी टॉपिक को लेकर हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी वीडियो आपको अवेलेबल होती रहें। धन्यवाद।